दोस्तो आरबे सिस्टेंट एक्जाम्स के बारे में आपको बताना चाहूँगा अगर आप 2023 के लिए त्यारी करना चाहूँगा तो इसके उपर एक इंपोर्टेंट अपडेट आपके साथ यहाँ पर साजा करना चाहूँगा अभी रिसेंट में आका जदव सार जो की यूटूब पर अपने बहुती इंटरनल इंफरमेशन देने के मामले में काफी आगे रहते हैं तो उन्होंने अभी एक स्टेट्मेंट दिया है उन्होंने का कि आरबे सिस्टेंट का जो नोटिफेशन है वो मॉस्ट परली मई में आ जाएगा और जो डिले चलना है उसके उपर उन्होंने बात कि उन्होंने यही कहा कि कोई भी जब नोटिफेशन होता है तो उसके दो इंपोर्टेंट पहलू होते हैं पहले चीच प्रिवियस बैच की जॉइनिंग और दूसरा जो प्रोमोशन है उसका क्या यहां पर चल र लेकर जो आपके ग्रेडे बनते हैं उनके बीच में कुछ डिस्प्यूट था तो वो भी उनका 17-18 अप्रेल तक जो है वो जो है किलियर हो जाएगा तो इसी बजाए से उन्होंने कहा कि मई में आपका नोटिफेशन जो है यह मोस्ट परवली आ जाएगा और प्रिलिम्स ए और जुलाई इसमें हमें जुलाई में एक्जाम देखने को मिल जाएगा देखो 9 और 15 जुलाई को हो सकता है कि आपके प्रिलिम्स के फेस बन के एक्जामनेशन हो जाए और मेंस बिल्कुल ठीक एक महीने के बाद में लगबग 20 अगस को आपका मेंस हो है वो कंड़क्ट हो मिलती हैं तो मतलब आप यह मान कर चलें कि 900 से लेकर 1050 तक मैक्समा वेकंसी आपके यहां पर हो सकती हैं तो यह इंफॉर्मिशन इस पूरे नोटिफेशन के बारे में थी अब कितनी किस सर्किल में वेकंसी आती है जब वो तो तभी पता जलेंगी जब हमारा डिटेल नोट आप प्रिपेशन अपना स्टार्ट करें और मैं आपको अगले वीडियो में जो इसकी इलिजबल्टी क्राइटरिया हैं क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं क्या हसले बस हैं वो सारी चीज़ें आपको कट आफ के साथ एक एक करके बताने वाला हूं तेल दन यह जुरू क्योंकि आपको एक ही प्लेस पर मिल जाएगा ठीक है हमारे साथ कनेक्ट रहेगा और जुले रहेगा ताकि आपको नोटिफिकेशन के अपडेट मिल जा है चैनल को अभी सब्सक्काइब कर लें और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया अपका ताकि आप इसे डा